नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GoalYaan पे और आज हम जानने वाले हैं chandrayaan के बारे में। अच्छा, आपको मालूम है चांद पे जैसे जाने के लिए chandrayaan, उसी तरह से गोल पे जाने के लिए GoalYaan। तो आज आपका गोल है कि आप chandrayaan के बारे में समझें सब कुछ। तो देखो, अभी तक India chandrayaan 1, chandrayaan 2 पहले ही लॉन्च कर चुका है और आज वो chandrayaan 3 मिशन पर काम कर रहा है। chandrayaan 1 जो था दोस्तों, 22 अक्टूबर 2008 को satish dhawan space centre sriharikota से लॉन्च हुआ था और chandrayaan 2 22 July 2019 को सेम जगह से लॉन्च हुआ था और chandrayaan 3 इस बार काफ़ी जल्दी हो गया, मतलब है ना, पहले लॉन्च मतलब समय गैप जो था 11 वर्ष का हो गया था, लेकिन इस बार मात्र 19 से 23 में 4 साल के अंदर ही फिर से उसी जगह से chandrayaan 3 launch हो रहा है। अच्छा, अब इन सब में डिफरेंस क्या था? क्या chandrayaan 2 सच में फेल हो गया था? हम लोग सुनते हैं कि chandrayaan 2 भी फेल हो गया था, तो समझेंगे सारी जानकारी आगे हम, ठीक है। जैसे दोस्तों जब बात करते हैं chandrayaan 1 के बारे में, इसमें सिर्फ एक होता है ऑर्बिटर। इसमें आप समझा सारी चीज़ आप समझ जाओगे, बस इस वीडियो में आखिरी तक आप बने रहना। एक भी ऐसी मुझे नहीं लगता कि एक भी ऐसी आपके सवाल होंगे जो छूट जाएंगे इस पूरे वीडियो में। देखो chandrayaan 1 जो है वो बताते हैं कि 3400 से ज्यादा चक्कर लगाया था चंद्रमा का, जो पहला भेजा गया था 2008 में, वो कितना 3400 से भी ज्यादा चंद्रमा का चक्कर लगा के तब वो उसके बाद वो खराब हो गया अपने आप वहां पे, समझ रहे हो बात की नहीं। उस और chandrayaan 1 में सिर्फ और सिर्फ ऑर्बिटर ही भेजा गया था, जो चांद का चक्कर लगाने के लिए भेजा गया था, मतलब वहां से दूर से ही उसके कक्षा होता है, स्पेस होता है उसका, हर चीज का एक जानते हो आप लोग, जैसे अर्थ का भी एक स्पेस है, कक्षा है, वहां पे जाके फिर ये जो गुरुत्वाकर्षण वगैरह कुछ लगता नहीं वहां पे, है ना, तो वहां से घूमते हैं सब कुछ, कोई भी चला जाता है। तो जैसे चंद्रमा भी पृथ्वी के ही कक्षा में घूम रहा है, पृथ्वी का चक्कर कौन लगाता है? चंद्रमा लगाता है। पृथ्वी का उपग्रह है, मून है, है ना, मून को उपग्रह भी बोलते हैं। तो कुल 312 दिन तक chandrayaan 1 मून के चारों तरफ चक्कर लगाते हुए काम किया था सफलतापूर्वक। जो चीज के लिए उसको भेजा गया था वही चीज उसने किया भी था। chandrayaan 2 क्या हुआ था? अब chandrayaan 2 में ऑर्बिटर तो भेजा ही गया था, जो chandrayaan 1 भेजा गया था उस तरह से chandrayaan 2 में भी भेजा गया था, लेकिन उसके साथ साथ दो चीजें और भेजी गई थी, जिसका नाम था विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर। समझो कि एक था लैंडर, एक था रोवर, जिसका नाम प्रज्ञान और विक्रम रखा गया था।
तो आप देख सकते हो ये है, ये जो लैंडर है और ये है रोवर। रोवर क्या करता उस पर घूम घूम के, लैंडर मतलब उस पर लैंड करता, विक्रम लैंडर, और रोवर घूम घूम के सारी चीजें पता लगाता, ये भी पता लगाते, ये भी अपना, दोनों अलग अलग चीजें पता लगाते। मोटी मोटी चीज मैं बता रहा हूं। तो वहां पे जैसे जब उस चांद के जमीन पे, चांद पे जाके रुक, मतलब उतरता, लैंड करता ये विक्रम लैंडर और एक रोवर उसके साथ में, इससे अलग हो जाता है ये रोवर, और एक घूम घूम के पास सारी इसमें व्हील लगे होते हैं, व्हील, उस पर जाके सारी जानकारी वो देता, कैसी मिट्टी है, बहुत सारी चीजें। और जो ऑर्बिटर होता है वो चंद्रमा के चारों, ये है ऑर्बिटर, ये चंद्रमा के चारों ओर घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। वहां से ऊपर से ही ये सारी जानकारी देता रहता है, जो भी वहां से 100 किलोमीटर दूर, चंद्रमा से 100 किलोमीटर, सतह से 100 किलोमीटर दूर से ये सारी जानकारी जो भी दे पाता है वो देता है, इसको कहते हैं ऑर्बिटर। तो ये तो सफलतापूर्वक वहां पे पहुंच गया अपने चंद्रमा के कक्षा में और घूम भी रहा है, अभी भी है वो chandrayaan 2। लेकिन ये दोनों जब इसमें से होता क्या, जब वहां पे पहुंच जाता ना, इसमें से अलग होता है ये रोवर और लैंडर, अलग हुआ तो, लेकिन चंद्रमा के नजदीक पहुंचने से पहले ही ये कुछ इसमें टेक्निकल प्रॉब्लम बेकार खराब हो गया। फिर उसके बाद कनेक्शन भी टूट गया मतलब यहाँ अर्थ से, और यही फेल, तो कहते हैं मिशन फेल। तो पूरा मिशन फेल नहीं हुआ था, जैसे अभी भी काम कर रहा chandrayaan 2 वहां पे, लेकिन ये जो विक्रम लैंडर और रोवर था ये वहां पे चांद पे नहीं पहुंच पाया था और ये फेल हो गया था। तो फिर से चार, अच्छा एक चीज और जान लो आप, जानकारी अगर जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, G S L V mark three जहां से chandrayaan 2 launch हुआ था, और chandrayaan 3 भी वहीं से लॉन्च होगा, लेकिन इसका नाम रख दिए हैं लॉन्च व्हीकल मार्क, मतलब एल वी एम थ्री, जिससे ये chandrayaan 3 launch हो रहा है। ये भी वहीं से सेम जगह सेम सब कुछ है। इसमें क्या होगा, chandrayaan 2 में लैंडर था, रोवर था और ऑर्बिटर भी था, मैंने आपको बताया अभी। जबकि chandrayaan 3 में ऑर्बिटर के जगह पे एक प्रोपल्सन मॉड्यूल शामिल किया गया जो कि स्वदेशी है, इंडिया में बनाया गया है। कुछ उसी तरह से रहेगा ऑर्बिटर से। जरूरत पड़ने पे वहां पे जो ऑर्बिटर अभी भी है अपना chandrayaan 2, उसकी भी मदद ले सकते हैं ये लोग, क्योंकि ऑर्बिटर ऑलरेडी है, इस वजह से ये लोग ऑर्बिटर के जगह पे प्रोपल्सन मॉड्यूल नाम का कोई स्वदेशी जो बना के वहां पे भेज रहे हैं, वो भी सारी जानकारी वगैरह लेगा, वही तो लेके जाएगा इन सबको। जो रोवर है और लैंडर है, ये दोनों इस बार भी जा रहे हैं। तो हम लोग चांद की कक्षा में घूमने वाला मामला तो बहुत पहले कर चुके हैं 2008 में ही, लेकिन हमें चांद के सतह पे यहां पे पहुंच के जमीन पे तब सारी जानकारी, वही उसी में हम लोग फेल हो गए थे पिछली बार। इस बार उम्मीद है कि सफलता मिल जाएगी। लैंडर और रोवर इस बार लैंड करेगा चांद पे और जानकारी भी हमें देगा। यही खेल है chandrayaan 3 का मिशन पे। अभी होगा कैसे, जैसे अर्थ से ये उड़ निकलेगा, है ना, जहां से लॉन्च होगा। जब ये लॉन्च हो जाता है दोस्तों, होता क्या है, इसमें बहुत तगड़ा एनर्जी मतलब ईंधन वगैरह भर देते हैं। अब ये लेके जाएगा कहाँ पे, पृथ्वी की कक्षा में। यहाँ जैसे मान लो ये है, ये काफी बड़ा होता है इसे पूरा, तो चांद भी तो ऐसे घूमता ना, अर्थ के चारों ओर चांद भी घूमता। आपको मालूम है हमारा जो अर्थ है, चंद्रमा इसका एक बटे चार है, पूरा नहीं, लगभग, ठीक है, लगभग एक बटे सत्ताईस परसेंट है, ट्वेंटी सेवन परसेंट अगर आप समझ सकते हो तो लगभग एक बटे चार है इसकी। अच्छा, ये आपको मालूम है कि नहीं एक बात, जो चंद्रमा है वो हमारे अर्थ का चक्कर लगाता है और कितने दिन में लगाता है, 27 डेज प्लस 6 आवर भी ले लेता है, 6 घंटे और 27 दिन 6 घंटे। उसी में हमारा जो हिंदी कैलेंडर अगर आप देखोगे तो उसी से बनता है ना, चांद से ही, तो इसलिए देखोगे इसमें पंद्रह पंद्रह का हिसाब रहता है। 15 दिन क्या है, उधर उधर रहता रहता है। जब ये घूमता है उसी हिसाब से तो होता क्या है, जैसे मान लो अभी दिखाऊंगा आपको सारी चीजें। मान लो सन यहाँ पे है, सन की जब रोशनी चांद पे नहीं पड़ता तो ये बिल्कुल चांद हमको दिखता नहीं है। अब थोड़ा थोड़ा जब अर्थ से ऐसे इधर आएगा तो थोड़ा चांद दिखने लगेगा, चांद दिखने लगेगा, फिर जब पूरी तरह से सूर्य के सामने आ जाता है तो पूरी तरह से चांद दिखता रहता है। ऐसा होता है, आपने देखा होगा। तो 27 दिन 6 घंटे में ये चांद हमारा चक्कर लगा लेता है अर्थ का। अब यहां से जब ये छूटेगा, देखो यहां से जब ये छूटेगा तो ये जाएगा, जैसे मैंने बताया कि पृथ्वी के कक्षा में पहुंच जाएगा। यहाँ पे मान लो पहुंच गया, बहुत दूर है, इसे समझाने में समझ में आएगा। ऐसे निकला, यहाँ पहुंचा, ठीक है। उसके बाद जो ईंधन है वो लगभग लगभग इसमें खत्म हो जाता है, फिर उसके बाद उससे मतलब ही नहीं, वो आप छोड़ भी देता है। इसमें जो निकल लगा रहता है ना, सब छोड़ देते हैं वहां पे जाके। फिर उसमें एक, एक टेक्नोलॉजी ऐसी लगाते हैं ये लोग, जो क्या करता है दोस्तों कि सन, सन का जो गुरुत्वाकर्षण है, सन का भी गुरुत्वाकर्षण होता है ना, जब पृथ्वी की कक्षा में मान लो यहाँ पे पहुंचा तो सर, सन का गुरुत्वाकर्षण जो है ना वो अपनी तरफ खींचने लगता है उसको। उसमें एक टेक्नोलॉजी लगा देते हैं तो अपनी तरफ खींचता है, तो खींचता है तो ऊपर की तरफ जाता है। कैसे, आपके दिखाता हूँ आपको। जैसे इसमें ये घूम रहा है, जैसे मान लो हमने यहाँ पे छोड़ा, जब यहाँ पे छोड़ा अब यहाँ पे पहुंच, अब ऊपर की तरफ जाएगा धीरे धीरे, घूमते घूमते घूमता रहेगा, ऊपर की तरफ जाएगा। जब चांद यहाँ पे पहुंचेगा ऐसे, तो ये पहुंचते पहुंचते चांद की कक्षा, चांद की भी खुद की कक्षा होती है, तो चांद की कक्षा में पहुंच जाएगा।
समझ रहे हो? जब चांद की कक्षा में पहुंच जाएगा तो उसके बाद तीनों साथ में लेके, जैसे मैंने बताया लैंडर, रोवर और उसके बाद जो ऑर्बिटर है। अब लैंडर रोवर को वो छोड़ेगा इसके अंदर, चांद के सतह पे पहुंचने की कोशिश करे। कोशिश मतलब ऐसी टेक्नोलॉजी ये लोग लगाते हैं कि वो जाएगा जाएगा वहां पे, क्योंकि इसका भी गुरुत्वाकर्षण होता है ना, इस अर्थ सन का अपना अलग होता है। जैसे जब यहाँ पे जो मैंने बताया आपको जो chandrayaan 3 जाएगा तो अब उसमें एक टेक्नोलॉजी छतरी जैसी लगी होगी, वो खुल जाएगी। जब खुल जाएगी तो वो सूर्य का जो गुरुत्वाकर्षण अपनी तरफ खींचेगा तो होगा क्या, दिखाता हूं आपको, इसको देखो ऐसे घूमे तो ऐसे क्या करेगा, धीरे धीरे वो ऐसे घूम घूम कर ना, ये जो ऐसे घूमता रहेगा ये भाई, ये करीब 45 से 50 दिन लगा जाएगा, लग जाएगा पहुंचने में, इतना जल्दी नहीं पहुंचेगा आप सोच रहे हो। तो ये क्या होगा कि ऐसे धीरे धीरे ये ऊपर की तरफ जाएगा, घूमते घूमते ऐसे ऐसे खींचेगा ना, इसका गुरुत्वाकर्षण किसका, ये सन खींचेगा इसको। तो उसके जा बातें बातें पहुंचते पहुंचते ये जो मैंने बताया आपको कि चांद का, चांद के करीब पहुंच जाएगा जब, तो चांद की कक्षा में घुस जाएगा। जब चांद की कक्षा में घुस जाएगा तो मिशन सक्सेसफुल हो गया, एक स्टेप। दूसरा स्टेप होगा कि अब वो अपना ऐसे घूम घूम के ही इसके ऊपर लैंड करेगा। जब इसके ऊपर लैंड सफलतापूर्वक हो जाएगा तो हमारा मिशन सफल हो जाएगा इस बार, समझ रहे हो। इतिहास में सिर्फ 3 कंट्री हैं, जैसे रसिया है, चाइना है और अमेरिका है, जिन्होंने ये सफलता प्राप्त की है। भारत हालांकि इसकी कक्षा में घुमा रहा है अपना, जैसे मैंने बताया चंद्रमा, chandrayaan 1, chandrayaan 2 दोनों सफल था एक प्रकार से देखा जाए तो। chandrayaan 3 मेन मामला इसमें है कि जब पृथ्वी पे लैंड करेंगे तो वो ज्यादा सफलता मानी जाएगी। जब पृथ्वी पे उस पे चांद पे जब लैंड हो जाएगा, देखो ये तो है मान लो अपना chandrayaan जो घूमेगा चंद्रमा के किनारे किनारे, और ये है हमारा लैंडर और ये है रोवर। जब लैंडर ऊपर गिरेगा तो रोवर अपने आप यहां से ऐसे निकलेगा और आ जाएगा चांद के सतह पे, और इसमें लगा होगा व्हील, और इस व्हील की मदद से ये घूमेगा घूमेगा और सारी इंफॉर्मेशन अर्थ तक ये भेजेगा। तो ये जानकारी थी दोस्तों chandrayaan मिशन के बारे में, chandrayaan 3 के बारे में। उम्मीद है कि आपको जानकारी मिल गई होगी कि chandrayaan 2 में क्या मामला था, chandrayaan 3 में क्या मामला था, है ना, सब समझ गए होंगे chandrayaan 1 कैसा कैसा हुआ मामला। तो हम लोग इस बार उम्मीद करते हैं कि सफलतापूर्वक इस बार इतिहास बनाएगा ISRO, इंडियन स्पेस isro ही, isro की मदद से ही ये भेजा जा रहा है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन।
और isro इस समय वैसे भी दुनिया में डंका बजा रहा है, अगर ये सफल हो जाता है तो उसके बाद तो फिर पूछो मत, isro नंबर वन बन जाएगा, क्योंकि नंबर वन पे ही चल रहा है, समझ लो। फास्टेस्ट ग्रोइंग स्पेस एजेंसी है isro. इससे तेज इतनी जल्दी कोई सफलता नहीं प्राप्त करता, इतने सस्ते में। अभी सुना होगा आपने मंगलयान भेजा था, चंद्रयान तीसरा है मिशन है ये, भाई ये पहला नहीं है, तीसरी बार हम लोग चांद पे जा रहे हैं। और चंद्र मंगलयान भी आपने सुना होगा, और भी ऐसे ऐसे ये लोग सैटेलाइट छोड़ते हैं ना, कोई नहीं छोड़ सकता इतने सस्ते में, इतनी ज़्यादा संख्या में। तो ये जानकारी थी दोस्तों किसके बारे में, chandrayaan 3 के बारे में। उम्मीद है कि आपको जो मुख्य मुख्य जानकारी वो चीज़ें मिल चुकी होंगी। अब अगर ये पूरी जानकारी आपको मिल गई है भाई तो शेयर कर देना दूसरों के पास भी, उनको भी मिल जाए। कम समय में इतनी जानकारी आपको और क्या चाहिए, है कि नहीं? और कोई सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। तो मिलेंगे फिर ऐसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।